हेलो फ्रेंड्स मैं विसेक कुमार इंस्टक्टर आफ आइटी आई तो स्वागत करते हैं दोस्तों आपका अपना ही चैनल जैनी टेकनिकल पॉइंट पे आज हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों इंजिनियूर ड्राइंग में हम लोग का जो चेप्टर इस्टार्ट हुआ है वह पर्योग करते हैं जो जिस जिस टूल का हम लोग पर्योग करते हैं उसके बारे में जानकारिया मतलब कौन सा टूल का यूज कब करना चाहिए इसके बारे में जानकारिया ओके दोस्तों तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता चलिए दोस्तों आज का टॉपिक है फ्रेंच कर्व, हिंदी में भी आपको यही चीज बोला जाता है, हिंदी इंगलिस नेम शेम ही है, हिंदी इंगलिस भाई भाई, चलिए दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रेंच कर्व, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं दोस्तों यह आपका French कर्व है French कर्व की मदद से और शमान कर्व खीचा जा सकता है जिस कर्व को कमपास द्वारा खीचना मुश्किल ही नहीं ना मुंकिन हो जाता है जैसे मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि यदि हम बात कर लें कि यदि कोई अंडाकार बस्तू को हमको खीचना है अंडाकार लाइन ने हमको खीचना है तो इसमें हम लोग क्या कमपास का यूज कर सकते हैं इस लाइन को खिचने के लिए क्या हम कंपास का यूज करेंगे नहीं यदि हम कंपास कंपास को यूज करना चाहते हैं कंपास आपका किस तरह होता है दोस्तों कंपास आपका इस तरह से होता है दो लाइन होते हैं उसमें दो टांगे होते हैं एक टांग मीडिल में लगा के द आपका यहां साएगा तो आपको कमपास की मदद से आप सिर्फ गोला का क्या क्या दोस्तों कमपास की मदद से सिर्फ आप गोला का लाइने खी सकते हैं अंडा का लाइने नहीं खी सकते हैं यह यह यदि आपको दोस्तों आपको बोल दिया जाए कि आपको इलिप्स बनाना है इलिप्स से कोस्चन बहुत सारे आते हैं हर एक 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 कोस्चन इलिप्स से आ जाते हैं इलिप्स बनाने के लिए एक जाम में कोस्चन आ जाते हैं इलिप्स बनाने में यह हमारा कर्व बहुत मदद करता है कैसे दोस्तों को कि हम इसक्राइब करते हैं इसमें थी फॉइंट लिए जा इधू फॉल फॉल प्वायन से को हम convene की तुजा दॉस्ताइब बते हैं फिर दूसरा त्रफ से लेकिए इधर से कर दिये समझें दोस्तों या आप क्या कर सकते है इधर से ले सकते हैं इसे स्पराने के लिए 1.2.3 इस तरह से ले आजता है वां है कर दो सित, बते हैं जो कि आपका compass सबसे अधिक यूज हम करते हैं जब आपको इलिप्स बनाना हो और इलिप्स आपको आप कभी भी दिजीगा कभी आप ड्राइंग पढ़ने जा रहे हैं यदि आप इलिप्स नहीं सिखें बनाने के लिए तो आप लगेगा कि ड्राइंग हम जान ही नहीं रहें आपको सभी चीज़ सिखाए जाएगा आप सिर्फ मेरे चाइनल पर बने रहें रहें दोस्तों यह तो आपको आप जान गया है कि फ्रेंच कर्व का यूज कहां करते हैं यह फ्रेंच कर्व का यूज करने के लिए हमको थ्री डॉट लगाना बहुत जरूर कि है थ्री डॉट स इस तरह पहले हम डॉट लगा लेंगे डॉट लगा लेंगे वान टू थ्री अब यहां से खिसना है तो कौन सा भाग हम रखें जो कि यह तीनों लाइन को टच करें समझ रहें पहला डॉट दूसरा तिसरा कहीं भी बना लेंगे अब कौन सा लाइन को रखें यह पोर्शन रखें जो कि यह मेरा इस तरह से बंग जाए यह आप यहसा यहां से यह लाइन यह रख सकते हैं दो दोस्तों इधर से यह मतलब जो बज़कि डौवेड्व है डौट रग दोस्तों वश्वर तूसंत्याट डौट डौड डौट दोस्तों वह तीनों को को टच करें तीनों डॉट को क्या करें टच करना चाहिए वहां से उसका हम रख के हम लाइन खिच लेते दोस्तों चलिए दोस्तों जब हम इसको बताएंगे बहतर ड्राइंग पे लेके बनाएंगे दोस्तों तब आपको यह चीछ से समझ में आ जाएगा अभी सिर्फ आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों चलिए दोस्तों अब हम बात कर रहेते हैं यह जो है फ्रेंज कर्व यह आपका बना किसका होता है यह आपका दोस्तों पारदर्सक प्लास्टिक का बना होता है और दोस्तों यह इन रेमुलर कर्व होता है यह कैसा कर्व होता है दोस्तों इ लेद मुलर करना है पर्पेक करकी ऑlaw या ऑटर लाइन अलक्न होती ःनुनिकों यह लाइन इसका ओडर लाइन अलक्न है यहां कुछ अलग है तो यहां कुस्छ अलग समझत सब का ऑडर ड्राइंग कर दोस्तों कि ड्राइंग बनाते समय जब ड्राइंग सीट को क्या चानल यह करते हैं की다음 कर देँ रहा है करते हैं नेख्ट इस्टुमेंट धोस्तों आपका ड्राइंग पेन धे य sausage इसका यूज हम कब करते हैं और किस टाइम यह सब का यूज करना चाहिए दोस्तों तुम्हें बता दो दोस्तों यह आपका ड्राइंग बोर्ड है यह आपका कि ड्राइंग ड्राइंग बोड है दोस्तों ओके फ्रेंट्स जैसे आपको दिखाई भी दे रहागा यदि हम ड्राइंग बोड पे ड्राइंग सीट को रखते हैं तो हम लोग क्या कर रहें दोस्तों ड्राइंग सीट हमको एक जाम में दिया जाता है तो जिसके हम drying board पे हम पर रखते हैं तो ये माल दिये दोस्तों ड्राइंग board पे drying seat को हम रख दिये तो रख देने के बाद किया सिर्फ paper ही paper नजर आएगा नजर आता है ना सिर्फ paper ही paper नजर आता है उसके बाद तो गड़ा उचा आपको नजर में नहीं आता लुद्ध है कि दिखाईaları बर्कों कर दोलता है जब ड्राइंग बनाएगा कभि इधर से लाइन खिचेगा तो यह क्या होगा इधर सिधर ओपर नीचे हो जाता है इसको क्या करने यह जो है इसको स्थिर्टा को बनाई रखने के लिए करते हैं एक चीज और धियान रखने दोस्तों कि dyeing board का साइज और ड्राने सीट का साइज यदि equal हो यानी कि जितना आपका ड्रैक बोर्ट की साइज है वही आपका यदी ड्राने सीट की हो ही है तो हम लोग उस टाइम हम यूज करेंगे किलिप का यानि कि आपका दोस्त कहने का अर्थ जितना इसका लंबाई जितना इसका चोराई है यदि यही लंबाई यही चोराई आपका यदि सीट का भी होगा तो हम क्या करते हैं कॉर्णर पे किलिप लगा के इसे हिलने से डोलने से बचाय जा सकता है जिससे हम वर्क करें तो हमको कटना या ना हो दोस्तों, ओके फ्रेंड्स, यदि क्या हो ऐसा ना हो, यदि क्या हो दोस्तों, एक चीज़ा और इसमें ध्यान चीए, अब आजाते हैं क्लिप की, क्लिप बना हुआ किसका होता है, क्लिप आपका बना हुआ होता है, के प्लास्टीक का यह आप बोल सकते हैं अर्ण का बना होता है और यह इस्प्रिंग का invece कि आप उस्प्रिंग का मतलब क्या स्प्रिंग इरे एक की कि यह जो थास का क्लिप के बारे में हम भड़े अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, ड्राइंग पीन का, यदि ड्राइंग बोड, ड्राइंग बोड का साइज, ड्राइंग सीट के साइज से अधिक हो, यह कह सकते हैं दोस्तों, ड्राइंग बोड आपका बरा है और ड्राइंग सीट छोटा है, ऐसा भी हो सकता है, कि आपक को उसमें ड्राइंग बनानी है तो उस टाइम आप क्या किजेगा उस टाइम तो आप क्लिप लगाईएगा यहाँपे है इतना आगो मानने तो यह आपका ड्राइंग सीट है क्या क्लिप काम कर रहा है करेगा दोस्तों यह जो आपका क्लिप है इस तरह से जो हम लगाए हुए है इस तरह से जो क्लिप लगाए है क्या यह काम कर रहा है नहीं आपका काम नहीं करेगा क्योंकि यह टच ही नहीं हो रहा समझे रहे हैं या आपको तो हिल डोल ही रहा है समझे रहे हैं यह इधर खर जाएगा इस थिर्था तो बन नहीं रहा है ऐसे सिचुएसन में दोस्तों आपको ड्राइंग पीन की मदद लेना पड़ता है तो ड्राइंग पीन का मदद कैसे लेता है यहां पर लगाएं और यह पीन को हम बोड में क्या करते हैं इन कर देते हैं इन कर देता है ना पीन को बोड में इन कर देते हैं और यह कॉर्णर कॉर्णर पर लगा दे रहें आपको पीन की कि अब क्या होता है अब लेकिन इसमें कमया क्या जाती है तो य death करते हैं तो आणको कऩनाइया हो सकती है कब कटनाइया हो सकती है नो Otto जब आप mini protector यानि कि mini protector का चब हम use करेंगे drying board पे लगा के दोस्तों तो यह क्या होगा दोस्तों जब हम इसको हिलाएंगे तो आपको दिकत्याइँगे जब हम mini drafter लगाके mini drafter लगाके जब हम इसको use करेंगे दोस्तों तो आपको पीन के वज़ा से ड्राइंग बना लिए आप ड्राइंग बना के चल दिए हो सकता है नेक सिटिंग किसी और बच्चे का एकजाम हो जब वो उसको ड्राइंग मिले तो वो उसका पीन यहां नहीं लगके इसकी बगल में भी तो लग सकता है समझ रहा है वो अपने अनुसार अर्जेस्ट करेगा जब वो अर्जेस्ट करेगा और इस गड़े से यदि पेन को पेंसिल को क्रॉस करेगा तो क्या होगा दोस्तों इसके जो निसान होंगे सीधा नहीं जाके ये टेड़े में चले जाएंगे हो जाएंगे इसका ड्राइंग क्या हो जाएगा दिक्कत आ सकती है ड्राइंग इस कते आजाते हैं इसलिए आपको DRYING BOARD में DRYING PIN का परियोग करें तो करें क्या दोस्तों तो आप सबसे अच्छी बात दोस्तों आप cello tape का परयोग reviewers annel tape क्या कीजीगा दोस्तों यह पीन नहीं लगा के आप क्या कर सकते हैं इसके जिगह पे cello tape का यूज़ कर सकते हैं और सबसे अच्छा दोस्तों सबसे अच्छा क्या है दोस्तों आपका cello tape क्या किजीगा इस तरह से आप cross में cello tape लगा सकते हैं लगा सकते हैं दोस्तों इस तरह से cello tape लगा दीजिए जिससे अब क्या होगा आपकी ट्राइंग की इस्तिर्था बनी रहेगी। और कहीं कोई किसी परकार का प्रोब्लम नहीं होगा। यदि आप् ब्राइंग पीन का परयोग करते हैं, तो आपको मेनी ड्राप्टर चिलाने में दिकती आ जाती है। जिससे आपको Drying बनाने में क्या होगा जâदा टाइम लग सकता है जब Minni Draptor यूज नहीं किजिएगा तक या ड्राइंक बनाने में टाइम तो लगेगा न दोस्तों तो टाइम लग सकता है लेकिन यदि आप Sellotab में लगाएंगे उसके बाद हम क्या करें MiniDraptor का यूज कर रहे हैं तो कहीं भी उपर नीचे खिसका यह कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत तो नहीं होगा ना जहां पर इसके वाबनाओं को समझ रहोंगे आप अच्छी तरह से वाबनाओं के समझ रहें दोस्तों तो सबसे आपका सबसे उचीत आपको समझा जाता है कि अधि आपको रगे कि हमको क्या क्या दोस्तों ड्राइंग पीन का उन्हूज करेंगे आप क्या सोच रहे हैं कि आपका बहलाना हो तो अगला आदमी show shape हो्ता हम क्या होगा उसे हमको क्या लेना देना ऐसा नहीं सोचना है दोस्तों तो आप तो यहां ऐसा सोच रहे हैं लेकिन यदि आप मीनी ड्राप्टर का यूज करने जा रहे हैं तो आप पीन के बज़ा सी यह एंगल पर नहीं ले जा पाएंगे समझ रहे हैं जिससे क्या होगा आपको ड्राइंग सीट में सबसे पहले क्या कॉर्णर बनाने में आपको दिकते आ सकती दोस्तों इसलिए मेरा मालना है दोस्तों कि सबसे अच्छा आप सेल्लो टेप का यूज करें पढ़ियोग करें ओके दोस्तों यदि आप मेरे वीडियो पर नए हैं मेरे चैनल पर नए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दें दोस्तों और मैं एक कोस्टन आपसे लोग से पूछ रहा है दोस्तों सबसे अच्छा यूज ये तीनों मेंसे सबसे अच् ओके फ्रेंड्स जै हिंद